हमारे पास क्वेश्चन गिवन है जिसमें hostel में 600 boys हैं और बॉयज़ जो है यहाँ पर hockey खेलते हैं, football खेलते हैं और या फिर दोनों खेलते हैं। 75% जो है यहाँ पर hockey खेल रहे हैं, 45% football खेल रहे हैं। कितने ऐसे बॉयज़ हैं जो कि दोनों स्पोर्ट्स को खेल रहे हैं? तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास जो है गिवन है एन एच यूनियन एफ जो है हमें कितना दिया हुआ है, 600 दिया हुआ है, 600 boys हैं यहाँ पर। उसके बाद जो है यहाँ पर एन एच हमें यहाँ पर गिवन है 75% ऑफ 600। तो अगर इसे हम सॉल्व करें तो 75 अपॉन 100 इंटू 600, तो ये कितना आ जाएगा हमारा, 0 से 0 कैंसिल हो जाएंगे, फिर यहाँ पर हमारा आ जाएगा 75 इंटू 6 हो जाएगा 450। तो एन एच जो है यहाँ पर हमारा 450 आ गया। उसके बाद जो है हम यहाँ पर एन एफ को निकालेंगे, तो यहाँ पर हमें एन एफ भी दिया हुआ है 45% ऑफ 600। तो इसको अगर यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे तो 45 अपॉन 100 इंटू 600, 0 से 0 यहाँ पर हमारा कैंसिल हो जाएगा और ये कितना आ जाएगा 45 इंटू 6 270। तो यहाँ पर हमारे पास जो है एन एफ आ गया, एन एच आ गया, एन एच यूनियन एफ जो है हमें पहले ही गिवन था। तो यहाँ पर हमें निकालना क्या है, बोथ निकालना है, तो दोनों, दोनों स्पोर्ट्स का निकालना है, तो यहाँ पर इंटरसेक्शन निकालना है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, N H intersection F is equals to N H plus N F minus N H union F. तो यहाँ पर हमें सिंपली यहाँ पर अब वैल्यूज़ को पुट कर देंगे, 450 प्लस 270 माइनस 600, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा 720 माइनस 600। तो इसको माइनस कर देंगे तो 120 जो है हमारा इंटरसेक्शन आ जाएगा एच और एफ का, एन एच इंटरसेक्शन एफ जो है हमारा 120 आ जाएगा।